Hello students, welcome to only IAS। Only IAS में आप सभी का स्वागत है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी पढ़ते हैं। देखो ये इसका लोगो है, तो ये क्या करती है? तो भाई साहब देखो, बाकी जैसे अदर इंटरनेशनल बॉडीज है ना, वैसे भी ये है ऑटोनोमस inter-Governmental organisation. पर एक चीज इसमें याद रखना, OECD countries है ना, उन्होंने मिलके बनाई है, है ना, organisation of economic and cooperation वाले कंट्रीज, वो 36 मस्त मस्त कंट्रीज थे ना सारे, वो सब ने मिलके अपने फ्रेमवर्क में इसको बनाया है। बड़ी अच्छी बात। और ओनली OECD members ही स्टेट हैं जो इसके मेंबर बन सकते हैं, तो ये भी एक चीज़ इसके अंदर इंपॉर्टेंट है, तो इसका ध्यान में रखना। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी को ये मत समझ लेना कि है ना ये सारे यूनाइटेड नेशन के मेंबर्स इसके मेंबर हैं, नहीं नहीं नहीं, OECD वाले ही बन सकते हैं, सारे भी नहीं है, लेकिन बनेंगे तो OECD वाले ही बनेंगे। अब देखो इनिशियली ये इसको क्यों बनाया गया था कि भाई साहब देखो सीधी सी बात है, तेल का क्राइसिस है दुनिया के अंदर, है ना, और क्राइसिस भी नहीं, ऑयल जो है ना वो कुछ एक कंट्रीज के पास ही है, कल को मना कर दें तो क्राइसिस आ जाएगा ना, तो बस in order to have that coordinate a collective response to major oil disruption in the supply of oil, बस डिसरप्शन ना आए कभी भी, है ना, तो उसके लिए इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी को बनाया था OECD countries ने फ्रेमवर्क के हिसाब से। अब देखो, except for Chile, Iceland, Israel, Latvia, Slovenia, all OECD member states are the member of IEA। मतलब 36 मेंबर है ना OECD के, तो उसके 4 निकाल दो, चिली, आइसलैंड, इजराइल, लातविया और स्लोवानिया, तो बाकी इसके मेंबर्स हो गए। 2018 में मैक्सिको ने ऑफिशियली ज्वाइन कर लिया था as a 30th member. It is the first Latin American countries in IEA। Brazil, China, India, Indonesia, Morocco और थाईलैंड ये इसके एसोसिएट मेंबर हैं, फुल मेंबर नहीं है, एसोसिएट मेंबर है। अब IEA करता क्या है? IEA बोल बच्चन करता है। बोल बच्चन तो सभी करते हैं, हम भी करते हैं, देखो मैं भी तो बोल बच्चन ही कर रहा हूँ। लेकिन IEA examine करता है the full spectrum of energy issue. Full spectrum मतलब सारा एनर्जी वाला हिसाब किताब है ना, उसके एनालिसिस का काम करेगा, जिसमें ऑयल भी आ गया, गैस भी आ गया, कोल सप्लाई, उसका डिमांड, रिन्यूएबल एनर्जी टेक्नोलॉजी भी आ गई, इलेक्ट्रिसिटी का मार्केट भी आ गया, एनर्जी की एफिशिएंसी भी आ गई। मतलब देखो सीधी सी बात है, इलेक्ट्रिसिटी को खरीदना बेचना है, एफिशिएंट टेक्नोलॉजी लेके आनी है, एनर्जी का एक्सेस वाला हर dimension, demand side management, मतलब ये मान लो एनर्जी का सर्विस सर्वा टाइप डिस्कशन वाला हो गया, दादाजी हो गए एनर्जी के मामले में, तो दादाजी वाला काम हो गया है।
बहुत बड़ा काम दे दिया इसको, चलो ठीक है, आगे चलते हैं। और ये policy adviser to its member state के जैसे भी काम करता है। जैसे आप लोग एडवाइजर बनोगे ना, कोई मान लो फाइनेंस सेक्रेटरी बनेगा, कोई फाइनेंशियल एडवाइजर बनेगा, कोई कुछ बनेगा, राष्ट्रपति का सलाहकार बनेगा, तो ये भी सलाहकार बनेगा, ये काका बनेगा, ये काका बना बैठा है, आप भी सलाहकार के नाम पे काके बन जाओगे, उस तरह से इनका काम होएगा। But also work with non members, क्योंकि देखो एनर्जी का इशू केवल मेंबर कंट्रीज के साथ में नहीं है, चाइना, इंडिया और रशिया ये मेजर इकोनॉमीज हैं और मेजर इंडस्ट्रियल इकोनॉमीज हैं, तो इनके साथ मिलके भी काम करता है, भले ही मेंबर नहीं है, इंपॉर्टेंस तो है, है कि नहीं, तो इसको ऐसी अवॉइड नहीं किया जा सकता। अब ये रिलीज क्या करता है, तो इसकी रिपोर्टों का हमेशा ध्यान रखना भाई साहब। एक तो वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक ये रिलीज करता है, world energy outlook and key of world energy statistics, इन दोनों को रिलीज करने का ये काम करता है, बड़ी अच्छी बात। और 90 दिन का IEA members countries are required to maintain total oil stock level equivalent to at least 90 days of the previous year's net import। मतलब 2018 के अंदर हमने कितना इंपोर्ट किया था, बड़ी अच्छी बात, तो उसका रिजर्व कम से कम 90 दिन का हम रखेंगे। कल को क्राइसिस हो गया, मामला फिट नहीं हुआ, तो हमारा तो बाजा बज जाएगा, काम कैसे चलेगा, तो उसको रखना जरूरी है। ये एक इम्पोर्टेंट बात है, बड़ी अच्छी बात। आगे चलते हैं, कंट्री कौन से कौन से हैं। अब देखो ज़्यादा ग्रीन वाले IEA members हैं, कम ग्रीन वाले कैंडिडेट्स ऑफ एक्सेशन है, और ये बाकी एसोसिएट मेंबर्स हैं, है कि नहीं। तो ज़्यादा ग्रीन वाले देख लो जो जो मेंबर्स हैं तो, और कम ग्रीन वाले ये हो गए जैसे चिली, 4-5 कंट्री निकलेंगे। तो मेंबर कौन से कौन से हैं, Australia, Austria, Belgium, Canada, check Republic, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Ireland, Italy, Japan, South Korea. फिर Luxembourg, Netherland, Mexico, New Zealand, Norway, Poland, Portugal, Slovak Republic, Spain, Sweden, Switzerland, Turkey, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट। काम क्या करोगे भाई साहब, एटलस में मार्क कर लेंगे ये सब कंट्रीज, है ना, साथ में इनकी राजधानी वगैरह भी देख लेंगे। और देखो जब तुम एटलस उठाओगे और देखोगे तो ऐसा तो है नहीं कि भाई ऑस्ट्रिया को देख रहे हो तो आंख बंद करके ऑस्ट्रिया ही देखोगे, अगल बगल वाली चीज भी दिख जाएंगी। तो क्या है, लोकेशन से, मैप से आपकी फेमिलियरिटी बनना चालू हो जाएगी। और this is the best way out कि आप मैपिंग कैसे सुधार सकते हो, है ना। बार बार बोलता हूँ, फिर बोल रहा हूँ, इस तरह से इसको करना है। आगे चलते हैं।
इंडिया और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का क्या संबंध है? तो इसका जो भी संबंध है ना, उसका संबंध मिलावा कर देते हैं। Ocean energy system technology collaboration programme, ये एक इंटरगवर्नमेंटल कोलैबोरेशन प्रोग्राम है जो कि IEA के फ्रेमवर्क के अंडर में चलता है। अब देखो इंडिया इसका एसोसिएट मेंबर बन गया, तो access to advance research and development teams, technologies और data area of the ocean energy across the world. तो फायदा ही हुआ ना यार, रिसर्च विसर्च का हिसाब किताब अपने यहाँ पे सुधरेगा, है ना। तो ये याद रखना, ocean energy for system technology collaboration programme, ये कौन चलाता है? IEA के द्वारा इस्टेब्लिश करके चलाया गया है। तो ओशन एनर्जी में हिसाब किताब सुधरेगा तो इंडिया को भी फायदा मिलेगा, एसोसिएट मेंबर है, तो ये इंडिया का उससे रिलेशन है। आगे चलते हैं, next, advanced motor fuel technology collaboration programme, ये भी है। तो बस यूनियन कैबिनेट ने इसके लिए भी अप्रूवल दे दिया, इसमें भी मेंबरशिप, तो बढ़िया बात हो गया। अब कल से आप गाड़ी चलाओगे ना और रिसर्च होएगी बढ़िया, तो क्या पता एवरेज ज़्यादा मिलने लग जाए अपने को, हिसाब किताब अगर अपन सुधार ले तो, है कि नहीं? ये भी बड़ी अच्छी बात है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट, इंटरनेशनल एनर्जी फोरम। अब देखो फोरम जो होता है ना, फोरम में और एजेंसी में डिफरेंस होता है। फोरम में क्या बात करते हैं और एजेंसी जो है कोई पर्पस लेके चलती है, तो इनमें डिफरेंस होता है। अब ये फोरम अलग चीज़ है, कंफ्यूज मत हो जाना, एनर्जी एजेंसी अलग है, एनर्जी फोरम अलग है। और देखो एक चीज़ का बिल्कुल याद रखो, ये सारे रटने वाले टॉपिक पढ़ा रहा हूँ मैं, तो बस पैनिक में नहीं आना है कि सर इतना याद कैसे करें और इतना याद नहीं कर पाएंगे, हमें तो पंगा हो जाएगा। भाई पैनिक वाली कोई बात ही नहीं है इसमें, याद जितना होता है उतना ठीक, नहीं होता है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके अलावा लेकिन एक स्टडी सेंस डेवलप कर लो, कॉमन सेंस बढ़िया डेवलप कर लो कि क्वेश्चन अच्छे से अटेम्प्ट हुए, कल्याण उसी से होगा। कोई भी दिक्कत है तो बार बार हर लेक्चर में 2-3 बार मैं आपको बोलता हूँ, या तो ओनली प्रीलिम्स पर मेल करके पूछो, आपको रिप्लाई मिलेगा, ओनली प्रीलिम्स, ठीक। उसके अलावा डिस्कशन पेज पे फिर भी रिप्लाई नहीं मिले तो I am giving you my mail ID। Last का टाइम है, एक भी बच्चे का टाइम ख़राब नहीं होना चाहिए, है ना। 6 घंटे के अंदर आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिलेगा, 6 घंटे का इंस्टेंट रिप्लाई। तो बस ये आपको चीज़ें दे दी गई हैं, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना। हमें बेटा रिजल्ट चाहिए आपसे, रिजल्ट लाके कब दोगे? जब कायदे से पढ़ते रहोगे। तो बस इस अप्रोच के साथ पढ़ना है। आगे देखो 72 मेंबर्स हैं, बड़ी अच्छी बात। Aiming to foster greater mutual understanding and awareness to common energy interest among its members। बिल्कुल, और एनर्जी इंटरेस्ट क्या है कि भाई हमें कभी एनर्जी का क्राइसिस ना आए, तो सब मिलके एक ही चीज़ एम कर रहे हैं।
इसके जो मेंबर कंट्रीज है ना, 90% ग्लोबल डिमांड और सप्लाई ऑयल और गैस का आता है इन 90% कंट्रीज में। तो सारे ही आ गए बड़े बड़े, है कि नहीं। आगे चलते हैं। It is unique because comprises not only the countries of IEA and OPEC but also other major player जैसे of IEA OPEC, जिसमें कि Argentina, China, India, Mexico, Russia सब आ गए। The forum is biennial ministerial meeting होती है, world largest gathering of energy minister, ऊर्जा मंत्री आते हैं सारे के सारे, बड़ी अच्छी बात। और ये प्रमोट करता है Asian ministerial energy round table which is biennial event bringing together energy minister and expert from Asian countries. Factual बात है, अच्छी बात है, सही है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट अपन करेंगे <clears throat> Shanghai cooperation organisation. देखो यूरेशिया वाला जो इलाका है ना, मतलब एशिया और यूरोप, उसके अंदर पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है। देखो चाइना ने क्या सोचा कि टेररिज्म का इशू है ना वो खा जाएगा, तो उससे रिलेटेड देखा जाए तो एक मिलिट्री टाइप का ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाए in order to curb terrorism, है ना। तो चाइना ने पहल की और बाकी सब नेशंस को साथ में लाया और ये ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया। अब इसके करंट मेंबर स्टेट कौन से कौन से हैं, लोकेशन खोल लेना। और भाई सेंट्रल एशिया का जो मैप है ना हमेशा ही इंपॉर्टेंट, मिडिल ईस्ट और सेंट्रल एशिया यूपीएससी बार बार पूछती रहती है, तो उसको फिर से आप देख लेना। तो <clears throat> इसके जो करंट मेंबर स्टेट्स है ना वो कौन कौन है, चाइना है, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India और पाकिस्तान। पूछ सकता है यूपीएससी, आसियान को पूछा था ना ईस्ट एशिया समिट में कौन कौन मेंबर है, तो उस तरह से शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को भी यूपीएससी पूछ सकता है, तो इसको भी कर लेना बहुत जरूरी है। 4 स्टेट्स हैं <clears throat> जिसमें अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया आते हैं, जिनको कि ऑब्जर्वर स्टेटस दिया गया है, है ना। तो 8 मेंबर स्टेट हो गए, 4 ऑब्जर्वर और 6 इसके डायलॉग पार्टनर्स हैं। कौन कौन, Azerbaijan, Armenia, Cambodia, Nepal, Turkey और श्रीलंका। ऐसे करके ये यूरेशियन पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया। बड़ी अच्छी बात। फाउंडिंग मेंबर्स कौन कौन थे, तो फाउंडिंग मेंबर्स इसके 6 थे, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan. और देखो इंडिया को तो आना ही था और पाकिस्तान को चाइना को लेके आना था, क्योंकि पाकिस्तान आने वाले समय में पाकिस्तान चाइना की कॉलोनी बनने जा रहा है, तो अपनी कॉलोनी को साथ में रखेगा ना, तो ये भी एक चीज़ है। बड़ी अच्छी बात। आगे चलते हैं, <clears throat> map देख लेते हैं। तो ये डार्क ग्रीन वाले हैं ना, ये सारे इसके मेंबर कंट्रीज हैं। तो यूरेशिया वाला इंपॉर्टेंट एरिया हो गया, बाकी ये ऑब्जर्वर एशिया के लोग ज़्यादा हैं और सेंट्रल एशिया और इधर सारा जो टेररिज्म की समस्या वगैरह है ना, तो उनसे डील करना है, है ना, तो उसके लिए हिसाब किताब देखा जाएगा। ठीक है, ऑब्जर्वर एप्लीकेंट्स भी हैं, ऑब्जर्वर कौन से कौन से आ गए इसमें, डायलॉग पार्टनर्स कौन से कौन से हैं, तो <clears throat> ये सब हिसाब किताब ये पूरा करके आता है। मैप को बार बार देखो, बार बार मैप को देखो, इनको बार बार चीज़ों को समझो और अच्छे से तैयार होंगी, ठीक है। तो ये अफ्रीका वाले लोग भी इसमें एज एन ऑब्जर्वर एप्लीकेशन डाल के बैठे हैं, ठीक है, बड़ी अच्छी बात। नेक्स्ट देखते हैं, the official working language है इसकी चाइनीज और रशियन। क्यों? चाइना अपना तो रखेगा और साथ में रशिया का भी मामला लेके आ गया है, और रशिया चाइना का संबंध अच्छा है ही। एससीओ का जो सेक्रेटरीट है वो बीजिंग में पड़ता है। <clears throat> नाम शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन सचिवालय इन्होंने बना रखा है बीजिंग में, which is the main permanent executive body, बड़ी अच्छी बात। और काउंसिल ऑफ हेड मिलके है ना, एक top 10 top decision making body है एससीओ की, काउंसिल ऑफ हेड्स मिलके डिसाइड करते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं। <clears throat> Tashkent Uzbekistan में, अब ये देखो ताशकंद तो ये सब है ना, ताशकंद फाइल्स करके मूवी भी आई थी, तो मूवीज वगैरह जब आती है ना तो वो वाली लोकेशंस बड़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं, यूपीएससी पूछ लेती है, और हर साल मूवी से रिलेटेड कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन सही हो ही जाती है। जैसे लास्ट ईयर किरकुक और अलेप्पो वाली लोकेशन आई थी ना, तो भाई साहब सलमान भाई की फिल्म के अंदर ये दोनों लोकेशन के बारे में बताया गया था कि अलेप्पो जाएंगे और वो करेंगे, टाइगर जिंदा है, है ना, तो उससे क्वेश्चन सही हो गए थे। तो यूपीएससी क्या जनरल उधर से उठा लेती है चीज़ें, तो ताशकंद भी पूछ सकती है, तो इसको याद रखना उज्बेकिस्तान में पड़ता है। तो इसी शहर के अंदर रीजनल <clears throat> anti terrorist structure बनाया गया है, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर ताशकंद में है। Is a permanent organ of SCO which serves to promote cooperation of member states against terrorism, separatism and extremism. यही अल्टीमेट एम है, है कि नहीं? मतलब लड़ाई लड़ाई को खत्म करना है। <clears throat> Also, SCO members except China, India and Pakistan are also members of Eurasian Economic Community. तो भाई साहब तीन तो आपने निकाल दिए, लेकिन जो पांच है ना ये यूरेशियन इकोनॉमिक कम्युनिटी के मेंबर हैं, तो भाई उससे भी इनका संबंध बढ़िया होएगा, ये भी चीज़ देखने को मिलती है, तो इनसे मिलके भी कुछ करते होंगे। ओरिजिनल पर्पस एससीओ का क्या है कि भाई नाटो है ना, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, उसको काउंटर बैलेंस करना है। तो वो तो अपना कार्टेल बना के बैठ गए, झुंड बना के बैठ गए कि हमें कोई नहीं मार सकता, तो भाई हमें भी कोई नहीं मार सकता, वो वाली बात हो गई। In particular to avoid conflict that would allow United State to intervene in area bordering both Russia and China. यार अब ये है ना, मेरे को डिप्लोमेसी किसी की कुछ भी समझ में नहीं आती। डिप्लोमेसी में कहावत है, there are not permanent friends and enemy in diplomacy. क्यों? देखो एक जगह इंडिया क्वाड ग्रुप बना रहा है चाइना को काउंटर करने के लिए, और एक जगह नाटो को मतलब यूएस को काउंटर करने के लिए चाइना से मिल रहा है इंडिया। अब मेरे को समझ ही नहीं आता कि अल्टीमेटली ये किस तरह से संबंध बनते हैं, है ना। तो ये डिप्लोमेसी है ना बड़ी वॉलेटाइल और अजीब सी चीज है, है तो है, अलग ही टाइप का हिसाब किताब है, पता नहीं कैसा है।
हर आदमी को अपना सिक्का ऊपर रखना है, कौन किसका दोस्त है कौन किसका दुश्मन है कुछ समझ ही नहीं पड़ता। आगे देखते हैं, इंडिया और शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। इंडिया ने एक एससीओ की मीटिंग होस्ट की थी ऑन अर्बन डिजास्टर हैंडलिंग, बड़ी अच्छी बात। अब वो क्या करोगा, it involves joint mock exercise of urban earthquake search and rescue by national disaster response force. NDRF बनाई गई है ना, तो अर्बन एरिया के अंदर एकदम से अर्थक्वेक आ जाए, रेस्क्यू वगैरह करना पड़ जाए, तो उसकी मॉक एक्सरसाइज कैसे क्या की जाएगी, तो उसको सीखने का मौका मिलेगा, है ना। एक ये चीज़ हुई थी। आगे देखते हैं। अब देखो क्वेश्चन है कि what is the other name of Shanghai Cooperation Organisation? Tashkent Pact नहीं, बीजिंग पैक्ट नहीं, बिश्केक पैक्ट नहीं, Shanghai pact, option A. Shanghai में हुआ तो शंघाई पैक्ट, बीजिंग में तो इसका सेक्रेटरीट है। ठीक है, आगे चलते हैं। The main reason, the main aim of Shanghai Cooperation Organization is to generate cooperation between member nations on, बताओ, resolving border issues, अच्छी बात, counter terrorism, economic cooperation, all of the above, है ना। मैंडेट को पढ़ने से क्या ऑप्शन समझ में आ जाते हैं। देखो जनरल जनरल जो स्टेटमेंट्स होते हैं ना, तो वो लगभग लगभग सही होते हैं, है ना। उस तरह से करके क्वेश्चन को करना चाहिए। केवल टेररिज्म कर दोगे, दो भी सही है ना, तो तीन तो आनी ही है फिर, है ना। केवल टेररिज्म भी नहीं, बॉर्डर इश्यूज, देखो लड़ाई का मामला खत्म करना है और इकोनॉमिक्स में भी लड़ाई वाली चीज होती है, है ना, पैसे की तो लड़ाई है, तो इकोनॉमिक कॉपरेशन होना चाहिए, तो सारा हिसाब किताब ओवरऑल सुधर जाए। बड़ी अच्छी बात। आगे देखते हैं। अब क्या करेंगे, आशकाबाद एग्रीमेंट पढ़ेंगे अपन। इसका मतलब क्या है? It aims to create multi modal international transport transit corridor. Transit corridor बनाना है मल्टीनेशनल, बढ़िया बात। अब मेंबर कौन कौन है? तो भाई साहब ओमान है, ईरान है, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये तो फाउंडिंग मेंबर हो गए चार, और बाद में कजाकिस्तान भी जुड़ गया, बड़ी अच्छी बात। और फिर 2016 के अंदर पाकिस्तान भी आ गया, तो ये तो मजा ही हो गया पाकिस्तान का, 6 मिल गए, बड़ी अच्छी बात। India has also become member of the agreement which would enable India to utilize existing transport and transit corridor to facilitate trade, commercial interaction with Eurasian region. सबके साथ मिलके काम करेंगे ना, तो ये ह्यू एंड क्राई खत्म हो जाएगा। हमको अपना सामान यहाँ से वहाँ भेजना है और घपशन मची हुई है, तो ये सारी घपशन को ओवरकम कर लिया जाएगा। Further, this would synchronize with our efforts to implement international north-south transport corridor for enhanced connectivity. ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताई है और इसको देखो, इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर क्या है भाई साहब? ये इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है, ये पीला वाला, रशिया से लेके और ईरान के यहाँ तक एक कॉरिडोर बनाया गया है। अब इंडिया भी इसको ज्वाइन कर ले, ठीक, ये स्टैंडर्ड रूट और इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर का रूट है ना। तो इंडिया भी अगर इसमें आ गया ना तो बस ऐसे करके इंडिया को फायदा नहीं मिल जाएगा। तो ये international north south transport corridor बना हुआ है। तो यार इन सब से जुड़ जाएंगे ना तो सब मिल बांट के व्यापार करेंगे तो काम हिसाब किताब थोड़ा बढ़िया हो जाएगा, है ना। पहले क्या है, अगर यहाँ पे जाना होता था ना तो ऐसे ना जाके ऐसे जाते जाते चलिए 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 ऐसे करके पहुंचते थे। अब ये बन गया इंटरनेशनल, तो सीधा रास्ता हो जाएगा, बढ़िया काम हो जाएगा। तो इसको एक्सेस मिल जाएगा इंडिया को भी, यूरेशियन रीजन का, इस वाले रीजन का मामले का, तो काम बढ़िया हो जाएगा। इसको भी देख लो। अजरबैजान की राजधानी है बाकू, नाम है इसका काकू। आगे देखते हैं। The Lapis Lazuli corridor is an agreement between Afghanistan, Turkmenistan, Azerbaijan, Georgia and Turkey. तो कितने हो गए? 1 2 3 4 5। Lapis Lazuli corridor seek to foster transit and trade cooperation by reducing barriers facing transit trade. सबका अल्टीमेट एम यही है, है ना, ट्रांजिट चाहिए इनको। आगे देखते हैं। देखो रटने वाली चीजें, रटे जाओ समझे जाओ, सिंपल से और सिंपल सिंपल इसके कॉन्सेप्ट्स हैं और कुछ ना कुछ एग्रीमेंट ये करते जा रहे हैं। कल को आप आईएएस बनोगे तो आप भी इन एग्रीमेंट्स का हिस्सा होने वाले हो। अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन अपन पढ़ेंगे, इस पर थोड़ा ज्यादा फोकस करना, आसियान। आशियां बनेगा अपना, क्या बनेगा? It is a regional organisation comprising 10 South East Asian states, जो कि क्या प्रमोट करेंगे? इंटर गवर्नमेंटल कोऑपरेशन और इकोनॉमिक इंटीग्रेशन अपनी देशों के बीच में। तो इंटर गवर्नमेंटल कोऑपरेशन क्या होगा कि एक सरकार दूसरी सरकार से सहयोग करके चलेगी हर चीज में, और इकोनॉमिक इंटीग्रेशन जैसे कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करेंगे, इकोनॉमिक यूनियन बनाएंगे, अच्छे अच्छे ट्रेड एग्रीमेंट करेंगे, बाकी हिसाब किताब सुधारेंगे, तो इकोनॉमिक का इंटीग्रेशन हुआ ना इनका, तो उस तरह के काम करेंगे आसियान। <clears throat> इसका प्रिंसिपल एम क्या है उसको पढ़ लेना, क्योंकि उससे ही उस ऑर्गेनाइजेशन का पूरा ओवरव्यू समझ में आ जाएगा। क्या? To accelerate economic growth, economic growth को एक्सेलरेट करना है, सोशल प्रोग्रेस लानी है, सोशो कल्चरल इवोल्यूशन, मतलब जितना ज्यादा सोशली और कल्चरली इवॉल्व होंगे एक दूसरे के साथ वो चीज बढ़िया होगी। साउथ ईस्ट एशिया की स्टडी को प्रमोट करना है, साउथ ईस्ट एशिया का अपना एक कल्चर है उसको प्रमोट करना है, और साथ में रीजनल स्टेबिलिटी भी। तो रीजनल स्टेबिलिटी कैसे आएगी? मिलिट्री टाइज भी होंगे, है ना, पीस आने के लिए तो लड़ना भी पड़ेगा, तो वो सब चीजों का समागम है इनका, तो बन गया आसियान। तो आसियान अपन ने बना लिया अपना। अब मेंबर कंट्रीज कौन से कौन से हैं, तो देखो भाई मेंबर कंट्रीज, आसियान के 10 मेंबर हैं, रट लेना यार इनको, ये पूछती है यूपीएससी। देखो एक तो बर्मा, म्यांमार, इनकी कैपिटल देख लेना। थाईलैंड लैंडलॉक्ड कंट्री है ये वाला, लाओस, और एक है थाईलैंड में घूमने भी जाना है ना, पटाया, मस्त मजे आते हैं ना मेडिटेशन करने जाना थाईलैंड के अंदर, बैंकॉक है ना, बुद्धिज्म वाली कंट्री है तो मेडिटेशन करने के लिए जाना वहाँ पे। उसके बाद में कंबोडिया, वियतनाम, फिर आ जाओ भाई साहब मलय पेनिनसुला में तो मलेशिया, उसके बाद में एक इंडोनेशिया, छोटा सा टुच्चू सा सिटी कंट्री है सिंगापुर, फिर एक फिलीपींस आ गया और एक ब्रुनेई दारुसलाम। हो गए 10 कंट्री। रट्टा लगा लेना, सब रट्टा लगा लेना, इसका बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये बाउंड्री किस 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 का साथ शेयर करते हैं, तो इंडिया के साथ करते हैं, चाइना के साथ करते हैं। तो सब चाइना के साथ कैसे करते हैं? अरे चाइना के साथ कर रहे हैं ना यहाँ पे, ये चाइना के साथ बाउंड्री शेयर हो रही है इनकी, बड़ी अच्छी बात। बांग्लादेश के साथ कर रहे हैं, बर्मा करता ही है, East Timor, Papua New Guinea. और मैरीटाइम बाउंड्री किसके साथ? इंडिया के साथ, चाइना के साथ, पलाऊ और ऑस्ट्रेलिया। क्यों? क्योंकि समुंदर से टच हो रहे हैं ना सारे ये, तो ये बाउंड्री शेयर हो रही है इनकी, बड़ी अच्छी बात। आगे चलते हैं। ASEAN become ASEAN plus 6। देखो आसियान के 10 कंट्रीज हैं, तो 10 प्लस 6 कंट्रीज और जुड़ गई इसमें, तो आसियान प्लस 6 हो गया। अब वो 6 कंट्रीज कौन से कौन से आए हैं आसियान प्लस 6 वाले? एक तो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, एक जापान, एक साउथ कोरिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और इंडिया। तो दो तो हो गए इंडिया चाइना, ठीक है, India China, South Korea Japan, Australia New Zealand. आसान है याद करना, तो आसियान प्लस 6 हो गए, बड़ी अच्छी बात। इसको आरसीईपी भी बोलते हैं, इसको <clears throat> actually में जस्ट आरसीपी आगे करेंगे अपन। तो आसियान प्लस 6 हो गया। 2006 में आसियान को ऑब्जर्वर स्टेटस दिया गया, किसमें? यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में, है ना। तो इसका हिसाब किताब ठीक बन रहा है। इंडिया इन रिस्पॉन्स इनको डायलॉग पार्टनर का स्टेटस दे दिया यूएन ने, है ना, बढ़िया। दिल्ली डायलॉग हुआ था, ये क्या था? इंडिया ने होस्ट किया था 10th edition of Delhi dialogue under the strengthening India ASEAN maritime cooperation. Cooperation India को भी आसियान कंट्रीज के साथ में मिलकर चलना है ना, तो एक ही फोरम पर सारी बात हो जाए तो बहुत अच्छा काम हो जाएगा। ये वाला काम हुआ। आगे देख लेते हैं। It is a premier annual event to discuss political security and economic socio cultural engagement between India and ASEAN. India ASEAN commemorative summit 2018 में हुआ था। 25 साल के इंडिया आसियान टाइम्स देखे गए थे। Delhi declaration was released after the summit. बड़ी अच्छी बात, होते रहते हैं समिट, इनसे क्या है, सॉफ्ट पावर है, इससे क्या है, मिल बांट के बैठ के बात करने से मुद्दे सुलझ जाते हैं। और बाकी बोल बच्चन कर लेते हैं, चाय नाश्ता कर लेते हैं, समोसे भी खा लेते हैं। आगे देख लेते हैं। अब देखो इस डिक्लेरेशन ने क्या बोला कि भाई एक तो कोऑपरेशन दिखाएंगे, और दिखाएंगे ही नहीं, स्ट्रेंथन करेंगे अपने कोऑपरेशन को, और कॉम्बैट करेंगे ट्रांसनेशनल क्राइम्स को, इसके लिए कोलैब करेंगे, जिसमें कि लोगों की स्मगलिंग होती है, लोगों की ट्रैफिकिंग होती है, ड्रग ट्रैफिकिंग होती है, साइबर क्राइम, तो इन सबको देख लेंगे, है ना। ज़्यादा कोई बकवास करेगा उसको देख लेंगे। कानून का डंडा, सॉरी कानून के हाथ बड़े लंबे हैं, उनको और लंबा किया जाएगा। इंडिया आसियान कनेक्टिविटी समिट हुआ था, जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने ऑर्गेनाइज किया था CII के साथ में। CII एक ट्रेड एसोसिएशन है, कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, है ना, पावर ग्रुप, प्रेशर ग्रुप्स होते हैं। और इसका थीम क्या था? Powering digital and physical linkages for Asia in the 21st century. बड़ी अच्छी बात। वियतनाम और कंबोडिया ने पार्टिसिपेट किया था आसियान की तरफ से, ठीक है, बड़ी अच्छी बात। आगे देख लेते हैं, आसियान कंट्रीज देख लिया अपन ने, दुनिया में ऐसे दिखते हैं, ये हो गए आसियान। नेक्स्ट देखते हैं ईस्ट एशिया समिट। देखो आसियान है, ASEAN plus 6 plus 2 East Asia summit हो गया। अब 6 कौन से कौन से हैं? India, China, South Korea, Japan और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, है ना। न्यूजीलैंड वही है जो जिससे इंडिया हार गया 2-0 से, और कोहली बोल रहे हैं इंडिया में आएंगे तब देख लेंगे इनको। चलो ठीक है। और इसमें दो कंट्रीज और जोड़ दो, यूएस प्लस रशिया, है ना। तो ये पूरा करके पूरा कहलाता है East Asia summit. It is a regional premium forum for strategic dialogue. Strategic dialogue, ठीक है। स्ट्रेटेजी क्या होती है? स्ट्रेटेजिक में मिलिट्री कॉपरेशन भी आ गया, इकोनॉमिक कॉपरेशन भी आ गया, तो स्ट्रेटेजिक डायलॉग फोरम है। अब मेंस के टाइम पे आएगा ना तो स्ट्रेटेजिक वगैरह बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन अभी बस इतना ही देखना है। अच्छा, आसियान प्लस 6 को रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप भी बोलते हैं, RCEP। मैं हल्का सा जस्ट कंफ्यूज हो गया था कि ईस्ट एशिया समिट को तो नहीं बोलते हैं, कई बार क्या स्लिप हो जाती है चीज़ें ध्यान से। तो ईस्ट एशिया समिट क्लियर हुआ तो RCEP भी क्लियर हो गया था। यार कितना भी पढ़ा लो आप, बार बार में चीज़ें भूल ही जाते हो, है ना। इसीलिए क्या है, टाइम टू टाइम चीज़ों को रिवाइज करते रहना चाहिए कि चीज़ें फ्रेश रहें हमारे दिमाग में, इसीलिए बोला जाता है। आप कितने भी होशियार हो लेकिन स्टिल भूल सकते हो, चांसेस रहते हैं, तो लास्ट में एक बार देख के जाओ, नज़र मार के जाओ, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है।
Annual leader summits is usually held alongside ASEAN meetings, है ना, ये भी होती है। नेक्स्ट, इन 2018 ये हेल्ड हुआ था मनीला में, फिलीपींस की राजधानी है, जहां पर एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है। उन्होंने टेररिज्म और वायलेंट एक्सट्रीमिज्म पर डिस्कशन किया था। The South China Sea and the Korean Peninsula, situation in Rakhine and cyber security, women's economic empowerment, regional economic integration, इन सब पे बात हुई थी। बड़ी अच्छी बात। This also met for ASEAN defence ministers meeting plus meet, ठीक है। तो बोल बच्चन वाली चीज़ें, ये ज़्यादा कुछ पूछे चांस नहीं, लेकिन आप अंडरस्टैंडिंग से करके इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो। आगे देखते हैं, ये बताओ, consider the following statement. The East Asia Summit is a premier leaders led forum in Asia Pacific. अच्छी बात। India is a founding member of East Asia Summit. ये दो ऑप्शन दिए हुए हैं। अब ये क्वेश्चन को मैं क्वेश्चन 1 बोल देता हूं और आपके लिए है होमवर्क। कैसे करोगे इसको? अपना दिमाग लगाना और इसका होमवर्क का आंसर देना है। ऐसे ही क्वेश्चन पूछेगा क्या, East Asia Summit is the premier leaders led forum in Asia Pacific, understand करना। और India is a founding member of East Asia Summit. देखो देखे, इसका आंसर आपको देना है। स्किप करोगे, अटेम्प्ट करोगे, क्या होएगा। तो आज की क्लास को वाइंड अप करते हैं। I suppose, I hope कि आप बहुत मेहनत करते रहेंगे, फोड़ू तरीके से करते रहो। Happy time, good luck, enjoy, take care, bye bye.